हेलो फ्रेंज मैं अनामी का मेरे किचिन में आप से भी का श्वागत है फिर्ट आज में ठावी जैसा अंडा कड़ी बनाने वाली हूं यह बिलकुल क्विक रेस्पी है इसे आप जब चाहे बनाईए बहुत ही टेश्टी लगता है तो चलिए हम फटा फट बनाना शुरू करत अंडा कड़ी बनाने के लिए हमने यहा पर अंडा लिया है अंडा उबाल की सील रखा है अब हम अंडे में कट लगाएंगी तो एक नायफ की अंडा जब हम ग्रेवी में डालते हैं तो इसमें रश अंदर तक जाता है और इसका श्वाद बढ़ जाता है तो हम सभी अंडे में कट लगा ले रहे हैं हमने सभी अंडे में कट लगा लिया है अब हम इसको मेरिनेट करेंगे तो मेरिनेशन में हम डालेंगे चुटकी भरा हल्दी एक चमस कस्मेरी लाल मिर्स और चुटकी भरा हम नमक भी डाल लेंगे अंडे को हम अच्छे से मेरिनेट कर लेंगे इससे क्या होता है अंदर तक अपना अंडा अच्छे से स्पाइसी होता है और फ्राई करने में भी अच्छा दिखता है आप देख सकते हैं कितना अच्छे से अपना हल्दी में इच नमक में अंडाली पट गया है तो चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं हमने गैस पे एक कडाही ले लिया है कडाही में हम एक चमच तेल डालेंगे तेल को हमें अच्छे से गरम होने देना है तभी हम उसमें अंडा छोड़ेंगे, आप कभी भी अंडा फ्टाई कीजिए, तो तील को अच्छे से गरम होने के वाद डालिए, नहीं तो खड़ाही में अंडा चीपकने लगता है, आप देख सकते हैं, अपना तेल अच्छे से गरम हो गया है, तो हम हेंडल पकड़के एक अच्छे डाल देंगे, तो आप देख सकते हैं, जब मैं अंडा डाली तो खोड़ा भी पर खीटा नहीं आया, इसी टीप्स के साथ हम हाज के अंडा पड़ी बनाएंगे, तो आप देख सकते हैं, एक साइड से अपना अंडा जो है अटाली होना के बट़ दिया है, यानि इसका पलब चैन पोने जगा है, अब पलशी की मदब से इसे लट लट के चारो तरफ से डाउन करेंगे, आप देख सकते हैं, अपना अंडा अच्छे सिखाई हो चुका है, अब चलिए हम ग्रेवी बनाने के तैयारे करते हैं, ग्रेवी बनाने के लिए हमने यहाँ पे दो बड़े प्याज को काट लिया है, दो टमाटर को काट के रख लिया है, एक इंस अदरक के टुग्रे को चिल के साफ कर लिया है, बारक से पंदरक कली हम लहसुन ले ले लेंगे, लाल मिर्च है, यानि कि हडी मिर्च है, यह पक चुका है, लाल हो गया है, और यहाँ पे हमने एक मुठी मुफली के दाने का छिलका हटा के लिया है, यानि कि रोष्ट किया फिर उसका छिलका हटाया, अब हम सारे इंगिरेंज को एक मिकसर जार में ले लेंगे, तो यहाँ पे हमने एक मेडियम साइज वाला मिकसर जार लिया है, सबसे पहले हम उसमें मुफली डाल दे र और शबका हम एक smooth सा फेष्ट बना लेंगे, तो आप देख सकते हैं हमने प्याल लाज सुनमी ट्रमाटर का फेष्ट बना लिया है, फाइन फेष्ट बना है, आप देख ले कितना सुन्दर दिख रहा है, चलिए हम कडाही की तरफ चलते हैं, हमने कडाही से अंडे निकाल लि पत्ती, चार से पांच लॉंग और जीरा, भ्यान रहें, ग्रेवी तैयार होने के बाद हम लॉंग को निकाल लेंगे, नहीं तो मुझ में कड़वा टेष्ट आता है, पर मशाले में इसका फेवर बहुत बढ़ियां आता है, इसके लिए हमने डाला है, फोरन को हम मेडियम तरकाएंगे, तब अच्छे से यह तरकता है, नहीं तो फुटाब से जल जाता है, इसका कोई फ्लेवर नहीं आता है अपने तेल में, अब भ्यान से देखिए, अपनी तरका से चटकने की आवाज आने लगी है, अब हम इसमें जो ग्रेवी इसके रखे हैं, उसे डाल दें अब हमारे मिक्सर में जो खोड़ा बहुत मसाला बचा है, उसको पानी डाल के हलका सा और उसे फीस में डाल देंगे, और हम ग्रेवी को मेडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे, भ्यान रहे, साड़ा टेष्ट अपनी ग्रेवी में ही आता है, तो यहां पे हमने दो चम पानी डाल के और मिक्सर को घोल लिया है, वो भी पानी डाल दे रहे हैं, तो ध्यान रहे, अगर ग्रेवी पतली रहती है, मसाला अपनी तो शीटी उड़ते हैं, इस टाइम में हम इसे कभर करते हुए भूनते हैं, यानि कि आप देख सकते हैं, उबाल आ गया, हमने ऐसे ए लिया है, अब सबीए हम इसमें कुछ सुख्य मसाले एड़ कर लेते हैं, तो हम यहाँ पे लिया है, दो चमस लिनिया पॉडर, दो चमस लाजमीच पॉडर, और यहाँ पे हम आप हाँ चमस थल्दी डालेंगे, तेश के कोडिंग हम यही पे नमक डाल देंगे, तो अपना टमाटर अच्छी से भूण जाता है, तो यहाँ पे हम वन इन हाफ, चमस लाजमीच डालेंगे, क्योंकि इसमें हमें पानी भी डालना है, चलिए हम सुख्य मसाले भी तोटी मीनन तक भूणते हैं, तो यहाँ पे हम डालेंगे एक चमस गरम मसाला, और जो हमने यह के बेसन रखा है, ध्यान रहे हैं, कच्छा बेसन आप अभी मत डालिये, कडाही में इसे एक मिनन तक रोष्ट कर लिए, और दावी जैसा कलर आये इसकी लिए हम यहांपे फूड कलर डाल रहे रहे हैं अप चाहें तो ढालेँए नहीं तो कोई ज़रूडत नहीं है हमने किवल कलर के लिए डाला है चली हम बेसन के साथ मसाला थोड़ा देर और हून लेते हैं आप देख सकते हैं अपना अडोश्टेट बेसं था तो बिल्कुल लंस वगड़ा नहीं आया है अच्छे से मसाले में भून गया है अब हम इसमें पानी डालेंगे तो आपको कितनी गाड़ी रखनी है ग्रेवी उस हिसाफ से पानी डालिएगा कुछ लोग अपने मेंबर के हिसाफ से भी डालते हैं कितने मेंबर है खड में तो हमने यहाँ पे एक ग्लास पानी डाला है अपनी ग्रेवी बहुत ही सुन्दर बन चुकी है अब हम इसमें अंडा डालेंगे जिसे हमने फ्राई करके रखा था तो हम एक एक अंडा ऐसे छोड देंगे अंडा डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे दिख रही है ना आपको कोटल जैसी ग्रेवी अपनी अंडे में लिप्ती हुई और हमने इतना अच्छा अपना मशाला फ्राई किया था कि इसकी खुशू हमारे घड में फैल चुकी है अब हम इसक 4-5 मिनट तक अंडी के साथ पका लेंगे 5 मिनट हो चुका है चलिए हम कबर हटा के अपना अंडा चेक कर ले रहे हैं तो चलिए हम फ्लेम को आफ कर ले रहे हैं और अपना अंडा चेक कर ले रहे हैं तो आप देख सकते हैं इतनी बढ़ियां अपनी अंडा कढ़ी बनके त खावा एश टाइल, उसकी कलर देखिए, इसकी ठीकनेस देखिए, तो चलिए हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं, तो चलिए हम प्लेटिंग कर ले रहे हैं, फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, कितने बढ़ियां अपनी अंडा की ठीकनेस है, हर अंडे में ग्रेवी लिप्टी ह हुई है और कलर श्वाद तो आप बनाएंगे तो ही पता चलेगा तो आप देख सकते हैं तो फ्रेंज आपने देख लिया धावा इस्टाइल अंडा-कड़ी बनाना कितना आशान है तो इस रेश्पी को आप भी ट्राइ किजिए अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब् किजिए धन्यवाद